जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है नितेश कुमार और SSC Arena YouTube channel पर आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं। हमारा कोर्स चल रहा है reasoning का कंप्लीट कोर्स, जो कि RRB NTPC, एसएससी और आईबी के एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और reasoning के इस कोर्स में आज हम चैप्टर नंबर फोर करेंगे, जिसका नाम है Alphabet यानी कि वर्णमाला। ए बी सी डी से रिलेटेड काफ़ी सारे अल्फ़ाबेट्स के क्वेश्चंस बनते हैं जो कि हम इस video में कवर करेंगे। जितने भी टाइप्स के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, मेरी कोशिश होगी कि मैं आपको सारे ही कंप्लीट करवा दूं। पहले मैं आपको समझाऊंगा कि क्वेश्चंस किस तरीके के पूछे जाते हैं, कैसे उन्हें सॉल्व करना चाहिए, और फिर कुछ एग्जाम्पल्स भी हम देखेंगे। आज की सीरीज़, आज का लेक्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो कृपया करके पूरे video को देखें। और अगर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं SSC Arena को तो आप सब्सक्राइब करना, और अगर video अच्छा लगता है तो मुझे कमेंट में बता करके लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज का टॉपिक, चैप्टर Alphabet का टाइप नंबर वन। स्टार्ट करने से पहले दोस्तों ये देखिए, आपको यहाँ पे Alphabet की सीरीज़ दिखाई देगी ए से लेके जेड तक। आप जब भी इसे पढ़ते हैं तो ये वाला साइड लेफ्ट होता है, ये वाला साइड राइट होता है, और अगर आपसे कोई कहे कि लेफ्ट से राइट या बाएं से दाएं की तरफ जाइए तो आप इस तरफ मूव करेंगे, आप यहाँ देख सकते हैं। अगर कोई कहता है कि दाएं से बाएं की तरफ जाइए यानी राइट टू लेफ्ट, तो आप इस तरफ जाएंगे क्योंकि ये आपका राइट पोर्शन होता है अल्फ़ाबेट्स में, समझे आप। और अगर अल्फ़ाबेट्स को अपोजिट लिखा जाएगा तो फिर आपका ये वाला बायां हो जाएगा और ये वाला आपका दायां हो जाएगा, ठीक है। अगर नहीं समझ में आया तो ज़रूर पूछिएगा। अब चलिए देखते हैं क्वेश्चन को। आप यहाँ पे देख सकते हैं आपको अल्फ़ाबेट्स की सीरीज दिख रही है। ये हमारा लेफ्ट साइड है, ये हमारा राइट साइड है। लेफ्ट हम इस तरफ जाएंगे, इधर आएंगे, और राइट में हम यहाँ से उल्टे से स्टार्ट करेंगे और ए की तरफ जाएंगे, ठीक है। पहला प्रश्न देखते हैं दोस्तों। निम्नलिखित अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से बारहवें अक्षर के दाएं के ओर आठवां अक्षर कौन सा होगा? इस तरीके के क्वेश्चंस काफ़ी आते हैं, लगभग लगभग आपको हर एसएससी और आरआरबी के सेट में देखने को मिलते हैं। तो आप क्या करिए, एक बार video को पॉज करिए और ख़ुद से अटेम्प्ट करने की कोशिश करिए। चलिए अब मैं बताता हूँ कैसे करेंगे। सबसे पहले अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से बारहवां, बायां मतलब होता है लेफ्ट, लेफ्ट से हम बारहवें की तरफ जाएंगे, इस तरफ, यानी कि हम लेफ्ट से काउंट करना स्टार्ट करेंगे बारहवां। बारहवां नंबर पे कौन सा आता है जरा मुझे बताइए।
एल। बारहवें नंबर पे कौन सा आएगा? एल। अब बोला है इसके दाईं ओर, इसके दाईं ओर आठवां अक्षर कौन सा होगा? इसका दायां किधर होगा? देखिए ये क्या है आपका, लेफ्ट की तरफ जा रहा है, और इधर कहाँ जाएगा आपका, राइट की तरफ। तो दायां की तरफ जाना है आठ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ। तो कौन सा नंबर आया दोस्तों? टी, यानी कि बीसवें नंबर पे आया टी। बारह हम अपने बाएं से लेकर के दाएं की तरफ गए थे और फिर उसके भी दाएं ओर गए हम आठ, तो बारह और आठ बीस, बीस नंबर, बीस आता है टी, बीस नंबर पे आता है टी। अब दोस्तों ऐसा नहीं था कि आपको एग्जाम में इतना सारा करना पड़ेगा, ये आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं। आप हल्का सा ए लिखिए, बी लिखिए, डॉट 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 करिए, वाई जेड लिखिए, या मन में भी आप सोच सकते हैं। बाएं से बारहवां, इधर से बारहवां, बारहवें नंबर पे होता है एल, ये आपको याद होना चाहिए। और फिर उसके दाईं ओर यानी और आगे की तरफ जाना है आठ, बारह और आठ होते हैं बीस, और बीसवें नंबर पे आता है टी, तो टी आपका आंसर हो जाएगा। अब देखिए दोस्तों, अगर आपको अल्फ़ाबेट्स के पोजीशंस और किसके अपोजिट में कौन सा नंबर आता है ये याद नहीं है, जैसे देखिए एल के अपोजिट में ओ, जे के अपोजिट में क्यू, अगर आपको ये सारे याद नहीं हैं तो आप रीजनिंग के इस कोर्स के प्लेलिस्ट का पहला video देखिए, उसमें मैंने आपको काफ़ी आसानी से एक्सप्लेन किया है कि आप कैसे अल्फ़ाबेट्स का नंबर याद कर सकते हैं और कौन से Alphabet के अपोजिट में कौन सा आता है, आप उसे भी काफ़ी आसानी से याद कर लेंगे। आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा रीजनिंग में, ठीक है। दूसरी बात, अगर आपसे कभी भी, चाहे मैथ्स हो या रीजनिंग हो, आपसे दिशाएं नहीं दी गई हों या दिशाएं नहीं बताई हों कौन सी दिशा की बात हो रही है, सिर्फ आपसे दायां और बायां का कहा जाए तो आप सोचिए कि ये आपका हाथ है, पेपर पे ये आपका हाथ है, आपके इस तरफ लेफ्ट है तो इधर लेफ्ट होगा, इस तरफ राइट है तो इस तरफ राइट होगा। मतलब अगर आपको कुछ नहीं बताया हो कि किस तरफ से स्टार्ट करना है, सिर्फ दायां और बायां बोल दिया जाए तो बच्चों को बहुत कन्फ्यूज़न हो जाती है, कंफ्यूज नहीं होना है। जिस तरफ आपका चेहरा है उससे आपके लेफ्ट की तरफ लेफ्ट माना जाता है और आपके राइट की तरफ राइट माना जाता है, ठीक है। उम्मीद करता हूं कि आपको ये समझ में आ गया होगा। अगला क्वेश्चन, यदि अंग्रेजी वर्णमाला के सभी अक्षर व्युत्क्रम में लिखे जाएं, व्युत्क्रम का मतलब होता है अपोजिट यानी उल्टा, उल्टा लिखा जाए तो दाएं से बीसवें एवं बाएं से 21वें अक्षर के अक्षर के ठीक मध्य में कौन सा कौन सा अक्षर आएगा। तो दाएं से 20वां और बाएं से 21वां, कब? जब अपोजिट लिख देंगे। अपोजिट लिखने का मतलब होता है दोस्तों कि हम इस तरीके से शुरुआत करेंगे लिखना। तो अब आप इस तरीके से शुरुआत मत करने लग जाइएगा एग्जाम में, आप सिर्फ क्वेश्चन को पढ़ के थोड़ा सा ध्यान से भी आप क्वेश्चन को बिना लिखे कर सकते हैं। सबसे पहले बोला है दाएं से 20वां, तो आप सोचिए मन में कि दायां किस तरफ होता है। दायां होता है जेड के पास और इसके पास होता है एल। लेकिन जब आप अपोजिट कर दोगे, यहाँ जेड करोगे और यहाँ ए लिखोगे, तो अब आपको ये ए से फाइंड करना है। जनरली आप क्या करते हो, दाएं में जेड से स्टार्ट करते हो, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि उल्टा लिख दिया गया है ए बी सी डी को, तो अब आप दायां मतलब ए से ही स्टार्ट करेंगे। तो ए से 20वें नंबर पे कौन सा आता है, टी। आपको अल्फ़ाबेट्स अगर याद होगा तो आप समझ जाएंगे कि 20वें नंबर पे टी आता है। तो आपसे पूछा गया टी। अब बाएं से 21वां, बाएं से 21वें का मतलब अब आपको स्टार्ट करना है जेड से, क्योंकि जेड यहाँ लिखा होगा और इधर से बायां, बाएं से 21वां जाएंगे, इस तरफ जाएंगे आप। 21वें नंबर पे क्या होगा, 21 और 6 27, तो 6 नंबर पे कौन सा होता है दोस्तों, 6 नंबर पे होता है एफ। तो आपका आ जाएगा एफ। अब आपसे पूछा जाएगा कि एफ और टी के बीच में कौन सा आएगा, तो ये आता है 20वें नंबर पे, ये आता है छठे नंबर पे, बिल्कुल बीच में पूछा गया है। तो एम तो होगा नहीं क्योंकि 7 6 13, एन एन देख सकते हैं हम, ओ भी नहीं होगा। अगर मैं बोलूं एन तो दोस्तों इसका आंसर हो जाएगा कोई भी नहीं। अब आप पूछेंगे कोई भी नहीं कैसे पूछ कह सकते हैं आप, तो दोस्तों 6 एक सम संख्या है, 6 एक सम संख्या है और 20 भी एक सम, सम संख्या है, तो इनके बीच जो संख्या होगी वो भी सम होगी। जैसे देखिए, अच्छा एक बार मैं देख लेता हूँ, टी और एफ देखना है हमें। तो ये हमारा है एफ, ये हमारा है टी, काउंट कर लेते हैं, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13, तो बिल्कुल बीच में आ रहा है दोस्तों। 6 काउंट 13 है, हमें 6 काटना है, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, अच्छा बीच में एम आ रहा है, ठीक है, तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर एम, ठीक है, ये आंसर आ गया हमारा। मुझे पता है ये क्वेश्चन थोड़ा टफ होगा या आप लोगों को कंफ्यूजन हुआ होगा, तो एक बार हम इस क्वेश्चन को फिर से देखते हैं एकदम शुरू से। अगर आप दोस्तों एक बार video को पॉज कर लेंगे और पॉज करके खुद से भी कोशिश करेंगे समझने की, तो आपको ज़्यादा अच्छे से आ जाएगा। शुरू करते हैं फिर से। यदि अंग्रेजी वर्णमाला के सभी अक्षर व्युत्क्रम में लिखे जाएं, यानी इस बार जेड से स्टार्ट किया जाएगा और ए की तरफ जाया जाएगा, तो दाएं से बीसवें, दाएं से बीसवें की ओर जाना है। दायां किधर होगा? मैंने अभी आपको बताया था कि ये वाला लेफ्ट होता है, ये वाला राइट होता है। इधर से बीसवां जाएंगे यानी ए से बीसवां काउंट काउंट करेंगे तो बीसवें पे होता है टी। ठीक है, इतना समझ में आ गया। दाएं से बीसवां, बाएं से इक्कीसवां। बायां किधर होता है? ये वाला होता है एल। अब इधर से हमें इक्कीसवां ढूंढना है, इक्कीस छः सत्ताईस, छठा नंबर यानी कि एफ। एफ आ गया, मिल गया हमें। अब इन दोनों के ठीक मध्य में, तो इनके बीच आप देखेंगे कि तेरह नंबर हैं टोटल, तो तेरह में से छः आप इधर से काट देंगे और छः आप इधर से काट देंगे, तो बिल्कुल ठीक बीच में बचेगा एम। तो एम आपका इसका आंसर हो जाएगा। काफ़ी आसान था। अब इसमें एक चीज़ में आपको कंफ्यूजन हो, हो सकता है कि मैंने डायरेक्टली कैसे बोल दिया कि एफ आएगा। जैसे मुझसे पूछा गया है बाएं से इक्कीसवां, बाएं से इक्कीसवां मैंने इक्कीस प्लस छः लिखा और सत्ताईस कर दिया। तो दोस्तों ये मैंने कैसे किया, अगर आप ये जानना चाहते हैं तो एक बार पहला वाला video देखिए जाके, जिसमें मैंने अपोजिट वाला पढ़ाया है। तो ये बिल्कुल वही होता है कि जब किसी चीज़ को अपोजिट से देखा जाएगा तो उसके सही आगे से और पीछे से दोनों का सम हमेशा सत्ताईस आता है। जैसे कि देखिए बी और वाई पच्चीस और दो सत्ताईस, एल और एम अपोजिट होता है तेरह चौदह सत्ताईस, आई और अठारह अपोजिट होता है नौ और अठारह सत्ताईस। तो इसी तरीके से मैंने अंदाज़ा लगाया कि अगर मैं उल्टे साइड से काउंट करूंगा इक्कीस को, तो इक्कीस में कितना जोड़ने पे सत्ताईस बनता है, छः जोड़ने पे। तो मैं इस बात के लिए तैयार हो गया था कि वो मेरा ए साइड से छठे नंबर पे आएगा, जो जेड साइड से इक्कीस नंबर पे आएगा वो ए साइड से छठे नंबर पे आएगा। ठीक है, तो इसके लिए आप एक बार पहला video देखिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। ये क्वेश्चन बहुत ईजी है, ये आप लोगों का होमवर्क है, आप खुद से करिए इसे और मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में क्या आंसर होगा। और अगर नहीं समझ में आता है तो आप पूछिएगा, मैं आपको एक बार फिर से इसे एक्सप्लेन कर दूंगा। अच्छा, ये दोनों क्वेश्चन सेम है, ये भी आपका होमवर्क ही है, अपने आप करिए, काफ़ी इजी है। यहाँ पर आपको Alphabet का चार्ट भी दिया गया है, ये वाला लेफ्ट साइड होता है, ये वाला राइट साइड होता है। लेफ्ट से राइट जाने बोलेगा तो ए से जेड की तरफ जाएंगे, राइट से लेफ्ट जाने के लिए बोलेगा तो हम जेड से Alphabet ए की तरफ जाएंगे। ठीक है, आप इस हिंट को याद रखिए, कॉपी में नोट करिए और फिर इसको, इसको सॉल्व करिए। सेम है, ये भी आपका होमवर्क है। चलिए ये हम देख सकते हैं, अंग्रेज अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में लिखने पर दाएं से तीसरे अक्षर के बाएं तेरहवां अक्षर क्या होगा। अंग्रेजी वर्णमाला को विपरीत क्रम में जब लिखेंगे तो हम इसे ऐसे स्टार्ट करेंगे।
लिखने पर दाएं से तीसरा, अब दायां किधर होता है दोस्तों, दायां इस तरफ हो जाएगा, ये होता है राइट साइड। तो इससे अगर मैं तीसरा काउंट करूंगा तो मुझे सी मिलेगा। अक्षर के बाएं तेरहवां अक्षर कौन सा होगा? अब दोस्तों ये लेफ्ट साइड है, ये राइट साइड है, तो इसका बायां, सो सी का बायां किधर होगा? बोला गया था कि दाएं से तीसरा, दाएं से तीसरा मेरे को सी मिल गया। अब अक्षर के बाएं तेरहवां, ये सोचिए कि ये आप हैं, ये आप देख रहे हैं इस दिशा में, इस तरफ लेफ्ट, इस तरफ राइट, तो बायां यानी लेफ्ट किधर होगा? इस तरफ, इस तरफ होगा लेफ्ट। तो तेरहवां अक्षर, तो तीन तो हम ऑलरेडी काउंट कर चुके हैं, तेरह और काउंट करना है, तेरह और तीन कितना होता है? सोलह। तेरह और तीन कितना होता है? सोलह। सोलह नंबर पे कौन सा आता है? Alphabet पी। तो आपका आंसर हो जाएगा पी। नहीं समझ में आया तो एक बार और video को देखिए, पॉज करके, बैक करके। आंसर हो गया पी। दोस्तों ये कुछ ऐसे क्वेश्चंस होते हैं जिनको आप अल्फ़ाबेट्स अगर लर्न कर लें तो आप सॉल्व भी कर सकते हैं और टाइम भी बचा सकते हैं। जबकि बहुत सारे बच्चे होते हैं जो इसको सॉल्व तो कर लेते हैं लेकिन वो टाइम को नहीं बचा पाते। ठीक है, तो आप लोग एक बार जल्दी से याद करिए जाके पहले लेक्चर को देखकर, ताकि आप आसानी से कर पाएँ। अगला प्रश्न देखते हैं। अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से आठवें और दाएं से सातवें अक्षर के मध्य कितने अक्षर हैं? अंग्रेजी वर्णमाला में बाएं से आठवें और दाएं से सातवें, बायां से आठ, बायां मेरा ये है, बायां से आठ का मतलब जो आठवें नंबर पे आता है, आठवें नंबर पे आता है एच। अब दाएं से सातवां, दाएं से सातवां वो होगा जिसमें जोड़ने पर सत्ताईस आएगा। तो सात में कितना जोड़ने पर सत्ताईस आता है? सात में बीस जोड़ने पर सत्ताईस आता है, तो बीस नंबर पे क्या होता है? टी। देखिए मैंने कितनी आसानी से पता लगा लिया, अगर मुझे याद है नंबर तो। इनके बीच कितने अक्षर हैं? अब अल्फ़ाबेट्स में टोटल कितने होते हैं दोस्तों? अल्फ़ाबेट्स में टोटल होते हैं आपके छब्बीस अक्षर। इधर से हमने आठ हटा दिया, इधर से हमने सात हटा दिया, आठ और सात हटाया तो हमें मिलेगा पन-, हमें मिला पंद्रह, यानी आठ हमने ये काट दिया, सात हमने ये काट दिया, बचे हमारे पास पंद्रह, मतलब कट गए पंद्रह, तो बचे कितने? ग्यारह। क्योंकि दोस्तों अल्फ़ाबेट्स टोटल छब्बीस होते हैं और अगर मैं छब्बीस में से माइनस कर दूं पंद्रह तो मुझे मिलता है ग्यारह। देखिए कितने आसानी से हमने काउंट कर लिया। आप यहाँ पे देखिए मैंने सॉल्यूशन आपको दिया है, यहाँ पे ग्यारह लेटर्स आपके आंसर हैं। ठीक है, ये वाला आपका होमवर्क है, खुद से करिए। चलिए देखिए जरा अपना ब्रेन स्टॉर्म करिए। इसके अलावा इन सभी क्वेश्चंस को दोस्तों एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट और बता दूं कि इन सभी क्वेश्चंस को मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा, अगर आप लोगों को करना होगा सॉल्व तो क्वेश्चन video को देखने के बाद एंड में आप क्या करिए, पॉज करिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाइए और फिर उन क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन, अडल्टरेशन शब्द में दाएं से चौथे अक्षर के बाएं पांचवा अक्षर कौन सा होगा? तो ये मैंने यहाँ पर थोड़ा बड़ा करके लिख दिया है आपको समझाने के लिए। एडल्टरेशन शब्द में दाएं से चौथा, अब आप मुझे बताइए आपका दायां कौन सा होगा, बायां कौन सा होगा? भाई आपका लेफ्ट इस, इस साइड है ना, आप एक बार अपने हाथ को चेक करिए, लेफ्ट इस, इस, इस साइड मिलेगा और राइट आपको इस साइड मिलेगा, ठीक है। दाएं से चौथा, दाएं से चौथा यानी इस साइड से चौथा, one two three four, T, हमें टी Alphabet मिल गया। दाएं से चौथे अक्षर के बाएं पांचवा, बायां किधर होता है? बायां इधर पांचवा, तो एक दो तीन चार पाँच, पांचवा अक्षर क्या होगा? तो देखिए दोस्तों किस कितने आसानी से आपको मिल गया कि बायां जो पांचवा अक्षर होगा वो आंसर आपका एल होगा, ठीक है। काफ़ी इजी था। ये आपका होमवर्क है, आप खुद से करिए, काफ़ी आसान है, और अगर नहीं होता है तो मुझसे पूछिए, मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। अब हम कर लेते हैं टाइप टू। टाइप टू काफ़ी आसान है, जल्दी हो जाएगा, एक दो मिनट का काम है। ये मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, लेफ्ट से राइट, राइट से लेफ्ट, ये हमारा बायां यानी कि लेफ्ट, ये हमारा दायां यानी कि राइट होता है। ये क्वेश्चन भी आपको SSC CGL exam, RRB NTPC या फिर आईबी के एग्जाम्स में देखने को मिल जाता है कि कौन सा शब्द, कौन सा शब्द क्रमानुसार चौथे स्थान पे आएगा, या फिर आपको ऐसे भी लिख के दे सकता है कि कौन सा शब्द डिक्शनरी या शब्दकोश के अनुसार चौथे नंबर पे आएगा। शब्दकोश को हिंदी इंग्लिश में डिक्शनरी ही कहते हैं, ठीक है। कौन सा शब्द क्रमानुसार या डिक्शनरी या शब्दकोश के अनुसार चौथे स्थान पे आएगा। आपसे यहाँ पे कुछ भी पूछ सकता है, चौथा, तीसरा, दूसरा, पहला, चार ऑप्शंस होंगे, आपको फाइंड करना होगा कौन सा सही आंसर है। तो कैसे ढूंढेंगे, देखिए आप डिक्शनरी देखते हैं तो इसमें सबसे पहले आपको क्या मिलेगा, सबसे पहले पहला Alphabet चेक करते हैं एम, सब में एम है तो हम एम से पता नहीं लगा सकते। फिर देखते हैं दूसरे में सब में ई है तो हम ई से भी पता नहीं लगा सकते कि पहले क्या मिलेगा। दूसरे में, तीसरे में आर है, हम आर से भी पता नहीं लगा सकते। फिर उसके बाद आप देखेंगे कि पहले वाले ऑप्शन में आई है, दूसरे में एम, तीसरे में आर, चौथे में भी आई। तो पहला और दूसरा तो कंफर्म हो गया मेरा कि पहला ये वाला है क्योंकि M E R I T रुक गया, यानी पहला I T पे ख़त्म हो जाएगा। दूसरा I T O, ये दूसरा हो गया। तीसरा क्या होगा, एम या आर, पहले एम आता है या आर आता है, पहले एम आता है तो ये तीसरा हो जाएगा। चौथा कौन सा होगा जो सबसे लास्ट में आएगा, आर। आर वाला Alphabet वाला आपको सबसे लास्ट में जाके मिलेगा डिक्शनरी में, तो आपका option number C M E R अच्छा ठीक है, हाँ ये एम मैंने ज़्यादा लिख दिया, एक्स्ट्रा लिख दिया, M E R R Y, यही आपका आंसर होगा। ठीक है, आप जब डिक्शनरी में ढूंढेंगे वर्ड को, अगर आपने कभी डिक्शनरी चेक किया होगा तो आप इस क्वेश्चन को काफ़ी आसानी से कर देंगे, क्योंकि जब हमें डिक्शनरी में वर्ड्स ढूंढना होता है तो हम इसी तरीके से ढूंढते हैं। अगला देखिए, निम्नलिखित शब्दों को शब्दकोश यानी डिक्शनरी के अनुसार लगाएंगे तो कौन सा शब्द चौथा होगा। ज़रूरी नहीं है एग्जाम में चौथा ही पूछा जाए, कोई सा भी पूछ सकता है, दूसरा, तीसरा, पांचवा, पहला। तो देखिए सी सब में है, मैं सी से नहीं बता सकता कि कौन सा पहले मिलेगा, लेकिन सी के बाद है आपका, सी के बाद है आपका एल ए एल ओ। सबसे पहले क्या आएगा, ए आता है तो ए वाला कैंसिल, क्योंकि हमें चौथा ढूंढना है। फिर एल ई आएगा दूसरा, एल ओ आएगा तीसरा, ओ सबसे लास्ट में आता है तो मुझे मिलेगा ओ वाला, तो सी ओ वाला हमें सबसे लास्ट में मिलेगा, जो कि क्रम में चौथे नंबर पे होगा। ठीक है दोस्तों, ये अब थोड़ा इजी है आपके लिए एग्जाम्पल, खुद से करिए होमवर्क। ये वाला भी क्वेश्चन आपका होमवर्क नहीं समझ में आता है तो मुझे क्वेश्चन टाइप कर दीजिएगा कमेंट बॉक्स में, मैं आपको बता दूंगा। तो दोस्तों ये वो video, video का थंबनेल है जिससे मैंने, जिसका मैंने बार-बार आपसे जिक्र किया है कि आप जा कर के देखिए। ये पहला ही लेक्चर है, पहला ही लेक्चर है RRB NTPC reasoning के कोर्स का। ठीक है, आपको काफ़ी अच्छा लगेगा और अगर video पसंद आया है तो लाइक करिएगा, चैनल सब्सक्राइब करिएगा और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं क्वेश्चन दे दूंगा, उसे जाके सॉल्व करना बिल्कुल बिल्कुल भी मत भूलिएगा। चलिए आज का video यहीं स्टॉप करते हैं। Video देखने के लिए आप सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद।